हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। जो भी स्टूडेंट्स neet ug 2023 की तैयारी कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट रहने वाली है। तो गाइस, सबसे बड़ा क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स के सामने होता है कि जैसे 720 मार्क्स का पेपर होता है तो स्टूडेंट्स बोलते हैं कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे मिलते हैं जिनके इक्वल मार्क्स होते हैं। ऑब्वियसली इक्वल, इक्वल मार्क्स काफ़ी सारे स्टूडेंट के होंगे, ऑल इंडिया बेसिस पर वैसे ये टेस्ट होता है। तो गाइस, किन बेसिस पर अगर ज़्यादा स्टूडेंट्स के सेम नंबर आ रहे हैं तो किन बेसिस पर रैंकिंग डिसाइड की जाती है, क्योंकि रैंक के बेसिस पर ही काउंसलिंग होती है और उसी के बेसिस पर एडमिशन होता है। तो उसके लिए टाई ब्रेकिंग रूल लाया गया। अब टाई ब्रेकिंग रूल क्या है, neet ug 2023 में इस रूल के अंदर क्या चेंज हुआ है, दो या उससे अधिक स्टूडेंट के समान मार्क्स होने पर कैसे रैंकिंग दी जाती है, ये पूरी अप टू डेट इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो गाइस, सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet ug से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन, चाहे वो ऑफिशियल नोटिस से रिलेटेड हो, रिजल्ट, कट ऑफ, काउंसलिंग से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब देखिए गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या है ये टाई ब्रेकिंग रूल, इसके अंदर क्या चेंज हुआ है neet ug 2023 में, किस तरीके से स्टूडेंट्स की रैंकिंग डिसाइड की जाती है। तो देखिए, तो गाइज neet ug में दो या दो से अधिक उम्मीदवारों के समान अंक प्राप्त करने के मामले में टाई ब्रेकिंग नियम लागू होगा। ठीक है, ये neet ug 2023 में भी लागू हो रहा है। अगर दो या ज़्यादा स्टूडेंट्स को समान अंक मिले हैं तो सबसे पहले उनके बायोलॉजी, बॉटनी और जूलॉजी जो सेक्शन होता है उनके मार्क्स देखे जाएंगे। जिसे इस सेक्शन में ज़्यादा नंबर मिले होंगे उसे हायर रैंक मिलेगी। इसके बाद भी अगर अंक समान होने पर स्टूडेंट्स को प्राथमिकता दी जाएगी जिसका केमिस्ट्री में ज़्यादा नंबर होगा। मतलब सबसे ज़्यादा जो वेटेज है, अ, रैंकिंग के अंदर वो बायो की है। अगर बायो में सेम नंबर स्टूडेंट्स के आ गए तो फिर सेकंड नंबर केमिस्ट्री देखा जाएगा कि केमिस्ट्री में किसके ज़्यादा नंबर है। अब मान लिया जाए केमिस्ट्री में भी आपके इक्वल नंबर आ रहे हैं, बायो में भी इक्वल नंबर आ रहे हैं, तो केमिस्ट्री के बाद फिजिक्स में ज़्यादा नंबर वाले स्टूडेंट्स को हायर रैंक मिलेगी। ठीक है, अब मान लिया जाए तीनों में ही बराबर बराबर आ गए, क्योंकि ऑल इंडिया बेसिस पर टेस्ट होता है तो काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो जाती है कि तीनों सब्जेक्ट में बराबर बराबर मार्क्स आ गए। तो केमिस्ट्री के बाद फिजिक्स में ज़्यादा नंबर वाले स्टूडेंट्स को हायर रैंक मिलेगी। इसके बाद भी समान अंक होने पर उसे हायर रैंक मिलेगी जिसने परीक्षा में बाकियों से कम गलत उत्तर दिए होंगे या ज़्यादा सही उत्तर दिए होंगे। ठीक है, जो नेगेटिव, अ, मार्किंग होती है, आप जो गलत करके आ जाते हो उनके बेसिस पर भी आपका रैंक डिसाइड किया जाएगा।
अब मान लिया जाए उसमें भी आपकी गड़बड़ नहीं है, ठीक है, उसमें भी आपकी बराबर आ गई, तो इसके बाद उन स्टूडेंट्स को प्राथमिकता दी जाएगी जिसने बायो में कम गलत और ज़्यादा सही उत्तर दिए हो, ठीक है। उसके बाद जो प्रायोरिटी दी जाएगी वो केमिस्ट्री में कम गलत उत्तर और ज़्यादा सही उत्तर वाले स्टूडेंट्स को प्राथमिकता दी जाएगी। उसके बाद फिजिक्स का चेक किया जाएगा, मैं फिजिक्स में कम गलत व ज़्यादा सही देने वाले उत्तर को हायर रैंक मिलेगी। और इसके बाद भी अगर अंक समान रह जाते हैं तो फिर उनकी एज देखी जाएगी और ज़्यादा एज वाले स्टूडेंट्स को हायर रैंक दी जाएगी। इसके बाद भी सेम अंक अगर आते हैं तो अंत में जो एप्लीकेशन नंबर है उन पर उनकी रैंक का फैसला किया जाएगा बढ़ते क्रम में, ठीक है। इस तरीके से गाइस टाई ब्रेकिंग रूल लाया गया है, इतने सारे चीज़ों को इकट्ठा करके ये रूल बनाया गया है। तो जो रैंकिंग होती है उनके बेसिस पर ही स्टूडेंट का एडमिशन होता है। मार्क्स काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के सेम होते हैं, मार्क्स सेम आने के बाद उनकी प्रायोरिटी दी जाती है किस सब्जेक्ट में उनने कितने मार्क्स गेन किए। आपने देखा होगा, अगर मैं 2022 की बात करूँ तो 2022 में एक, अ, दो सात सौ पंद्रह वाले स्टूडेंट थे और 2021 की बात करूँ तो तीन स्टूडेंट ऐसे रहे थे जिनने दो हज़ार, अ, इक्कीस के अंदर 720 में से 720 मार्क्स पूरे गेन किए थे, ठीक है। फिर भी उनकी जो ऑल इंडिया रैंक थी वो 1 2 3 इस टाइप से आई थी। और उसमें फिर क्या देखा गया, जब पूरे ही नंबर आ गए उसके बाद उनके अंदर जो एज क्राइटेरिया है वो देखा गया, एप्लीकेशन, आ, का क्रम है वो देखा गया, उसके बाद जो है रैंक डिसाइड किया जाता है। क्योंकि अगर 720 फुल मार्क्स अगर स्टूडेंट्स ने गेन किए हैं, इसका मतलब है कि उनके सभी क्वेश्चंस ठीक है, और सभी क्वेश्चन ठीक है तो वो सब इक्वल है, तो इक्वल है तो जो नीट रैंक है वो किस बेसिस पर डिसाइड कर दिया। तो गाइस फिर भी आपने देखा ये, अ, हायर रैंक किन को किन किन को मिलता है सेम अंक होने पर एप्लीकेशन नंबर और एज क्राइटेरिया ये देख लिया जाता है, उनके बेसिस पर रैंक डिसाइड कर दिया जाता है। तो गाइज़ ये थी आप लोगों के लिए फुल इन्फॉर्मेशन। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।